दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे KEL और ROR के बीच में जो ECS T10 रोम सीरीज का जो ये मुकाबला होने वाला है। इस वीडियो के अंदर दोनों ही टीमों के पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि ROR के जो कल के दो मैचेस हुए हैं इसमें प्लेयर्स का रिकॉर्ड किस प्रकार रहा है, यानी कि बैटिंग ऑर्डर क्या रहा है, और KEL के जो यहाँ पे दोस्तों आज नया मुकाबला होगा सारे प्लेयर्स का T10 record मैं आपको बताऊँगा दोस्तों कि कौन से खिलाड़ी का अपने करियर के अंदर कितने मैचेस खेलें, कितने स्कोर कराया दोस्तों, कौन से बॉलर आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, सारे इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो एक बार जो है इस वीडियो को अंत तक ज़रूर वॉच करना ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है एक बार आपको मिल पाए और आप इस मैच के अंदर बेहतर से बेहतर ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की टीम बना पाओ। लेकिन दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। इस वीडियो के नीचे जो आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन बना हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सिलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले T10 और T20 matches का आपको इसी प्रकार वीडियो और इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टेट्स पसंद आता है तो वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना दोस्तों, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, तो मैं लाइक करके सपोर्ट जरूर करें। और सबसे ज़रूरी बात है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। देखो यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपके सामने शो हो जाएगा दोस्तों। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना दोस्तों, आपके हेल्प करने के लिए बनाया गया है ताकि लाइनअप के बाद अगर कोई भी हमारे टीम में बदलाव आता है तो टीम में आपको शेयर कर पाऊँ। तो चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ेंगे। देखो ये जो मैच है दोस्तों आपको पता ही होगा, रोमा क्रिकेट ग्राउंड पर यह मुकाबला हो रहा है। यहाँ का पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो दोस्तों ये जो पिच है एक बैलेंस पिच है दोस्तों, मतलब आप कह सकते हैं कि बल्लेबाज को थोड़ा एक्स्ट्रा सपोर्ट देखने को मिला है जिस प्रकार अभी तक मैचेस हुए हैं। देखो चार मैचेस अभी तक इस ग्राउंड पे हो चुके हैं कल के, जहाँ पे दो मैचेस फर्स्ट बैटिंग टीम ने विन कराया दोस्तों और दो मैचेस यहाँ पे चेजिंग करते हुए जीते हैं, यानी कि टॉस का ज़्यादा लॉजिक आपको इस मैच के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, तो ये बात आप ध्यान रखना। चलिए बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले ROR के टीम के बारे में। देखो इन्होंने कल दो मैचेस खेला है, पहला मुकाबला चेजिंग करते हुए विन करा है और दूसरा मुकाबला जो मैं दोस्तों 180 रन का टारगेट, यहाँ पे 110 रन का टारगेट दिया था जो कि आरसी के टीम ने चेज नहीं कर पाए थे और यहाँ पे जो दोस्तों विन करा है आप देख सकते हैं, यानी दो मैच खेले और दोनों मैच में यहाँ पे जीतते हुए आ रहे हैं ROR के टीम। चलिए बैटिंग ऑर्डर को ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे गगनदीप सिंह जो है ना दोस्तों टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। पहले मैच के अंदर ओपन करते हुए दोस्तों नौ रन स्कोर करा था, जिसमें से सत्रह रन खर्च किए थे दो ओवर की गेंदबाजी में, लेकिन कोई विकेट यहाँ पे नहीं निकाल पाए थे। फिर यहाँ पे चार रन स्कोर करा, यहाँ पे तीन विकेट निकाले दोस्तों। ये जो खिलाड़ी है ना टीम के आपको ओपन भी करते हुए दिखेंगे और आपको दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे।
ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों, इनको अपने टीम के अंदर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ट्राई कर सकते हैं। गगनदीप सिंह जो कि आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेंगे दोस्तों। मुबारक हसन जो कि टीम के आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे दोस्तों, ओपन करते हैं। पहले मैच के अंदर 60 रन, दूसरे मैच के अंदर 79 रन स्कोर करा है, तो ये भी टीम के आपको ओपन करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। दोनों को जरूर यहाँ पे, इन दोनों को जरूर ट्राई करना। ये तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बेस्ट है मुबारक हसन जो कि आपको विकेट कीपिंग में नजर आएंगे दोस्तों, और अच्छे खेल रहे हैं तो इन्हें जरूर पिक करना है। बाकी मुख्तार सिंह की बात करेंगे, फर्स्ट राउंड पे खेलते हैं, पहले मैच के अंदर 4 रन 2 विकेट निकालें, फिर यहाँ पे बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा है, लेकिन ये खिलाड़ी आपको फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी के साथ साथ 2 ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे दोस्तों, तो इनको भी जरूर ट्राई करना है जो अच्छे फॉर्म पे हैं। तो स्टार्टिंग के जो 3 खिलाड़ी है बहुत अच्छे पिक रहने वाला है दोस्तों, जरूर ट्राई करना। जडरन की बात करेंगे दोस्तों, चार यहाँ पे चौदह यहाँ पे चौदह रन खर्च किए थे दोस्तों, यहाँ पे एक ओवर की गेंदबाजी में कोई विकेट नहीं मिला था। फिर यहाँ पे 4 नंबर पे बल्लेबाजी करा था, जहाँ पे 1 रन बनाए थे और 2 विकेट निकाले थे 11 रन खर्च करते हुए। तो ये भी खिलाड़ी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। राजविंदर सिंह जो कि सेकंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर 5 रन, दूसरे मैच के अंदर 2 रन प्लस 1 विकेट निकाले हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। बाकी अब बात करेंगे देवपुरा के बारे में, तो पहले मैच के अंदर 8 रन खर्च करते हुए 1 विकेट निकाले थे, फिर थर्ड राउंड पर बल्लेबाजी करते हुए 12 रन स्कोर करा था, इसमें कोई विकेट नहीं मिला था, लेकिन ये भी 2 ओवर गेंदबाजी आपको करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे अरसलान इस्लाम को ड्रॉप करना, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है दोस्तों। अनिल कुमार की बात किया जाए, पहले मैच के अंदर 16 रन खर्च किए थे, फास्टर बॉलर है, लेकिन कोई विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच के अंदर 14 रन खर्च किए थे, इसमें भी कोई विकेट नहीं निकाल पाए। 2 मैच खेले हैं और दोनों मैच के अंदर 2-2 ओवर गेंदबाजी कराया दोस्तों, लेकिन कोई विकेट नहीं निकाल पाया है। मोहम्मद अरशद की बात करेंगे दोस्तों, पहले मैं यहाँ पे 16 रन खर्च किए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। जितेंद्र को ड्रॉप करना, इनका भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। नूर मोहम्मद को भी ड्रॉप करना दोस्तों, जो बैटिंग बॉलिंग करते हुए नजर नहीं आए हैं अभी तक 2 मैचेस के अंदर। उमर साजाद जो कि एक ही मैचेस खेला, जहाँ पे 2 ओवर की गेंदबाजी में 11 रन खर्च किए थे और 1 विकेट यहाँ पे निकाले हैं, तो ये भी गेंदबाजी करा है लास्ट मैच के अंदर। मे भी इस मैच के अंदर भी इनको बॉलिंग करने का मौका दे कि 2 ओवर के अंदर देखोगे तो इकोनॉमी भी काफ़ी शानदार रहा था, 1 विकेट निकाले थे 11 रन खर्च करते हुए। तो ये ना ROR का बैटिंग ऑर्डर है और आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा भाइयों। इसमें से जो भी बैटर लग रहा है बैटिंग ऑर्डर को ध्यान में रखते हुए प्लेयर्स को अपने टीम के अंदर लेते चलो, ठीक है दोस्तों। लेकिन बात करते हैं KEL के बारे में, तो ये नया टीम है, ये आज पहला मुकाबला खेलेगा दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको डेनिस का खेलते हुए नजर आएंगे, जो टीम T10 2020 और 21 का रिकॉर्ड अगर आप देखोगे तो 12 मैचेस खेले, 71 रन स्कोर करा, प्लस 2 विकेट निकाले हैं। ये प्लेयर अच्छा है। बाकी नेविल जोन की बात करेंगे दोस्तों, 2 मैच के अंदर 3 रन स्कोर करा है, बाकी बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। यहाँ पे अगर आप चाहें तो इनके साथ जा सकते हैं, अच्छा प्लेयर है, आपको टीम के टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी लगभग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, तो अच्छा बैट्समैन है, जरूर ट्राई करना। बैटिंग में अगर आप देखेंगे देसिन फर्नांडो खेलते हुए नजर आएंगे, जो 16 मैचेस खेले हैं, three three thirty seven run score कराया, प्लस यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे 14 विकेट निकाले हैं। तो ये भी खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इनको अपने टीम के अंदर जरूर ट्राई करना दोस्तों, जो बैटिंग भी करेंगे साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखने वाले हैं।
मिशन एल्सो की बात करेंगे दोस्तों, ये 2020 और 21 का रिकॉर्ड देखोगे, पाँच मैच के अंदर 16 रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। ऑलराउंडर में अगर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे थिमिरा परेरा खेलते नजर आएंगे, तीन मैच के अंदर दो रन स्कोर कराए, कोई विकेट नहीं निकाल पाए दोस्तों। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे अचिंता के बारे में, तो इनका रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, तो इनको अवॉइड कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं नया नया खिलाड़ी है। बाकी निकोलो फर्नांडो की बात करेंगे, टी टेन दो हज़ार इक्कीस में देखोगे नौ मैच के अंदर सेवेंटी सिक्स रन स्कोर कराया और छः विकेट निकाले हैं। बैटिंग ठीक है, बॉलिंग भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, इन्हें अपने टीम के अंदर ले सकते हैं। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स देंगे दोस्तों, तो इनको ज़रूर से ज़रूर पिक करना। अब रहा बॉलिंग की बात, तो देखो यहाँ पे जो है दोस्तों दो बॉलर, जिसमें से फ्रांसिक और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे केविंडा, दोनों के दोनों मतलब देखोगे तो नया प्लेयर है, ठीक है, फास्टर बॉलर है, लेकिन देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे अभी तक कोई खास रिकॉर्ड इनके नाम है नहीं। लेकिन अगर आप यहाँ पे लेना चाहते हैं तो इनको ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बॉलिंग करेंगे अगर इस मैच के अंदर खेलते हैं तो। बाकी इरोश की बात किया जाए, ये टी टेन दो हज़ार बीस का रिकॉर्ड है और इक्कीस का रिकॉर्ड है, जो कि नौ मैचेस खेले हैं, टोटल दो रन बना के आठ विकेट अपने नाम करा है। देखो गेंदबाज ना बहुत शानदार है दोस्तों, और आपको कंफर्म दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। प्रसन्ना जो कि यहाँ पे टी टेन दो हज़ार इक्कीस में देखोगे पाँच मैच के अंदर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा है, इनका रिकॉर्ड उतना बेटर रहा नहीं है। अगर आप चाहें तो इरोश को ले सकते हैं, ये बढ़िया गेंदबाजी करेंगे। हालांकि ये पाँच मैच के अंदर अगर आप देखेंगे तो कोई खास रिकॉर्ड इनके नाम नहीं है। तो यहाँ तक एक प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन है, लेकिन बेंचेस प्लेयर का अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं तो कुछ खिला कुछ खिलाड़ी है जो आपको बेंचेस में नजर आएंगे, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों दो खिलाड़ी है, इनका दोनों का रिकॉर्ड नहीं है दोस्तों, मतलब नया प्लेयर है, कोई भी रिकॉर्ड इनके पर्सनल यहाँ पे साइट में देखने को नहीं मिला है, और इस वजह से इन दोनों को चाहे तो आप अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों समीरो निमेश को लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, जो कि टी टेन दो हज़ार इक्कीस में देखोगे आठ मैचेस खेले हैं, ट्वेंटी वन रन स्कोर कराया, प्लस एक विकेट निकाले हैं। इनका बैटिंग तो उतना बेटर नहीं है, लेकिन बॉलिंग ये दोस्तों आठ मैच के अंदर एक विकेट निकाले हैं। शैन फर्नांडो जो कि सात मैच के अंदर देखेंगे एक सौ अस्सी रन स्कोर कराया, बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, तो अगर ये बंदा खेलता है तो आप ध्यान देना कि बैटिंग इनका काफ़ी मजबूत है। सतीश फर्नांडो जो कि पाँच मैच के अंदर दो सौ इक्यासी रन स्कोर कराया, प्लस एक विकेट निकाले दोस्तों, तो इनका भी बैटिंग काफ़ी मजबूत है, बॉलिंग कम करते हैं दोस्तों। बाकी ईशान और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे जेसर, इन दोनों का रिकॉर्ड उतना बेटर नहीं है, तो आप इन दोनों को अवॉइड कर सकते हैं दोस्तों, नया प्लेयर है तो इन दोनों को यहाँ पे चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये KEL और ROR का सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आप देख रहे हैं दोस्तों। अब आपको स्टेट्स के बेसिस पे प्लेयर्स का रिकॉर्ड जिस प्रकार आपने देखा उसके बेसिस पे अगर आप चाहें तो खुद भी टीम क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपके लिए एक दोस्तों टीम बना के रखा है बिफोर लाइनअप, चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे दोस्तों विकेट कीपर से। आपको पता होगा एम हसन जो है दोस्तों यहाँ पे ओपन करते हैं और दोनों मैच के अंदर काफ़ी बढ़िया खेला है कल के, और इस वजह से कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा। बैटिंग में दोस्तों मैंने चार इंपॉर्टेंट बैट्समैन को ले रखा है, जिसमें से डी फर्नांडो, इनका रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। जी सिंह को मैं ले रखा है दोस्तों ROR के टीम की तरफ से, बहुत सुपर प्लेयर रहने वाले हैं दोस्तों।
यहाँ पे दोस्तों टी रेणुका को अपने टीम टीम के अंदर ट्राई करेंगे और यहाँ पे आर सिंह। इसमें से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो तीन इंपॉर्टेंट मैंने बैट्समैन को ले रखा है ROR के टीम की तरफ से, और डी फर्नांडो को दोस्तों मैंने KEL के टीम की तरफ से ले रखा है। इनका रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे दोस्तों टी टेन के अंदर बहुत शानदार है, ठीक है। तो मैं इन चारों को फिलहाल ट्राई करता हूँ जो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने तीन इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर को ले रखा है, जिसमें से एम सिंह, एन फर्नांडो और यहाँ पे एस जर्डन। ये जो तीन प्लेयर है ऑलराउंडर में जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए नजर आएंगे दोस्तों, इन तीनों का रिकॉर्ड बहुत शानदार है दोस्तों टी टेन के। यहाँ पे एस जर्डन कल काफ़ी बढ़िया खेले दोस्तों, एम सिंह भी काफ़ी बढ़िया खेला है। और यहाँ पे दोस्तों एन फर्नांडो जो है इनका अगर आप देखेंगे दोस्तों तो टी टेन रिकॉर्ड शानदार है, इस वजह से मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ। अगर आप चाहें तो टी परेरा का भी रिकॉर्ड आपने देखा है, एस फर्नांडो का भी रिकॉर्ड देखा है दोस्तों, यहाँ पे डिनवा को इनका भी रिकॉर्ड आपने देखा है। अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे तीन इंपॉर्टेंट बॉलर को मैंने ले रखा है, जिसमें से KEL के टीम की तरफ से ये दोनों के दोनों टीम के मेन गेंदबाज है दोस्तों, जो आपको कंफर्म दो दो ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो इन दोनों गेंदबाजों को जरूर ट्राई करना जो आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। अगर आप चाहें तो जयप्रकाश के साथ भी जा सकते हैं, इन्होंने कल बॉलिंग कराया था लेकिन विकेट नहीं मिला था। यू साजाद टीम के मेन गेंदबाज है दोस्तों, इन्होंने काफ़ी बढ़िया विकेट निकाले हैं। एक कुमार भी दो बार गेंदबाजी करेंगे, अगर आप चाहें तो इनके साथ भी जा सकते हो। अब रहा कैप्टनसी की बात, तो कैप्टनसी के लिए दोस्तों एम मोहसिन को मैं ट्राई करूंगा और वाइस कैप्टनसी के लिए जी सिंह के साथ मैं जाना जाने वाला हूं, जो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया खेले कल के मैचेस में। दोस्तों ये मेरे साइड से टीम है, अगर आपको इसमें से एक दो खिलाड़ियों को चेंज करना है तो बिल्कुल अपने साइड से आप कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो से काफ़ी कुछ हेल्प मिला होगा भाइयों, तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना दोस्तों, आपका एक लाइक से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। Thanks for watching.